हेलो दोस्तों, Lucent Science Gk के इस वीडियो में आपका welcome है दोस्तों। तो ये वीडियो का बारहवां पार्ट है दोस्तों, इससे पहले भी ग्यारह पार्ट बनाए जा चुके हैं दोस्तों, वो भी आप चैनल पे जाके देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आपको मिलने वाला है दोस्तों उन्नीस सौ निन्यानवे महत्वपूर्ण क्वेश्चन मिलने वाले दोस्तों, जो कि science gk के दोस्तों और बार बार एग्जाम में पूछे जा रहे हैं दोस्तों। और नेक्स्ट आने वाले एग्जाम रेलवे, पुलिस, एसएससी, पटवारी, यूपीएससी और एनटीपीसी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाला है दोस्तों ये वीडियो। तो सारे क्वेश्चन आपको रट लेना दोस्तों, बिल्कुल भी मिस नहीं करना दोस्तों इस वीडियो को। अगर आपको डेली Lucent Science Gk की वीडियो प्राप्त करनी है तो study read out चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। क्वेश्चन है, वह क्रिया जिसके द्वारा धातु को अनुचुंबकीय बनाया जाता है कहलाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इसे डीमैग्नेटाइजेशन कहते हैं, जिसके द्वारा धातु को अनुचुंबकीय बनाया जाता है। नेक्स्ट है, डायनेमो के कार्य करने का सिद्धांत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विद्युत चुंबकीय प्रभाव होता है डायनेमो के कार्य करने का। नेक्स्ट है, ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए निम्नलिखित पदार्थों में से कौन सा अधिक उपयुक्त है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, नरम लोहे का प्रयोग किया जाता है ट्रांसफार्मर के क्रोड बनाने के लिए। लेंज का नियम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ऊर्जा संरक्षण का नियम है लेंज का नियम। ने चुंबकीय सुई किस तरफ संकेत करती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उत्तर दिशा की तरफ संकेत करती है चुंबकीय सुई। नेक्स्ट है, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव सर्वप्रथम अवलोकित किया गया। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, ऑर्स्टेड के द्वारा किया गया था विद्युत धारा के चुंबकीय प्रभाव को सबसे पहले अवलोकित। नेक्स्ट है, मुक्त रूप से लटकी हुई चुंबक सुई का अक्ष भौगोलिक अक्ष के साथ कोण बनाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 18 डिग्री का कोण बनाता है। नेक्स्ट है, ध्रुवों पर नमन कोण का मान होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, 90 डिग्री होता है ध्रुवों पर नमन कोण के मान का। नेक्स्ट है, कोई चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकित किया जा सकता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, ए व बी दोनों, मतलब हथौड़े से पीटकर और गर्म कर कर किसी चुंबकीय पदार्थ को विचुंबकित किया जा सकता है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक प्रतिचुंबकीय है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो विस्मित है वह एक प्रतिचुंबकीय है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक प्रकृति में अनुचुंबकीय है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, जो ऑक्सीजन है वह अनुचुंबकीय है प्रकृति में। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक अनुचुंबकीय पदार्थ है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पीतल है, जो कि एक अनुचुंबकीय पदार्थ है। नेक्स्ट है, मुक्त रूप से निलंबित चुंबकीय सुई किस दिशा में टिकती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, उत्तर दक्षिण दिशा के अंदर टिकती है चुंबकीय सुई, जिसे मुक्त रूप से निलंबित किया जाता है। नेक्स्ट है, कौन सा उपकरण विद्युत प्रतिरोध को मापता है? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, ohm meter मापता है विद्युत प्रतिरोध को। नेक्स्ट है, एक धारावाही चालक संबंधित है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र से संबंधित है एक धारावाही चालक। नेक्स्ट है, डायनामो एक मशीन है जिसका काम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने का कार्य करती है डायनामो मशीन। नेक्स्ट है, जब एक साबुन का बुलबुला आवेशित किया जाता है तब होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यह फैलता है जब एक साबुन का बुलबुला आवेशित होता है। नेक्स्ट है, वोल्ट कितने के बराबर होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, एक जूल के बराबर होता है एक वोल्ट का मान। नेक्स्ट है, एमबीसी जो एक लघु पथन के मामले में विद्युत की पूर्ति को काट देता है का काम करता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, धारा के तापन प्रभाव से काम करता है। एमसीबी आपने सुना होगा, एमसीबी जो कि आप घरों में लगाते हैं और लघु परितन बोल तो शॉर्ट सर्किट होने पर ये धारा की जो आपूर्ति है उसे काट देता है। नेक्स्ट है, बिजली के पंखे की गति बदलने के लिए प्रयुक्त साधन है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, रेगुलेटर का प्रयोग किया जाता है ताकि पंखे की गति को बदला जा सके। नेक्स्ट है, विद्युत मरकरी लैंप में रहता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, कम दाब पर पारा भरा होता है विद्युत मरकरी लैंप में। नेक्स्ट है, पृथ्वी के वायुमंडल में उपस्थित ओजोन परत है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पराबैंगनी किरणों के प्रवेश को कम करती है ओजोन परत जो कि वायुमंडल में उपस्थित है। नेक्स्ट है, यदि किसी प्रतिरोध तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, प्रतिरोध का मान ज़्यादा हो जाता है अगर उसकी जो लंबाई है उसे आप बढ़ाओगे। क्वेश्चन है, यदि किसी प्रारूपी पदार्थ का विद्युत प्रतिरोध गिरकर शून्य हो जाता है तो उस पदार्थ को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, उसे हम अतिचालक कहते हैं। नेक्स्ट है, चालक का विद्युत प्रतिरोध किससे स्वतंत्र होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, ताप से स्वतंत्र रहता है किसी भी चालक का विद्युत प्रतिरोध। नेक्स्ट है, फ्लोरोसेंट लैंप में चोक का प्रयोजन क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्रतिरोधकता को कम करने का कार्य करती है चोंक फ्लोरोसेंट ट्यूब, मतलब जो आपके घरों की ट्यूबलाइट होती है उसमें एक चोंक लगी रहती है बोर्ड में, तो वह जो प्रतिरोधकता है उसे कम करती है। क्वेश्चन है, तीन पिन बिजली के प्लग में सबसे लंबी पिन को जोड़ता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, आधार से जोड़ता है। नेक्स्ट है, प्रतिदीप्ति नली में सर्वाधिक सामान्यतः प्रयोग होने वाली वस्तु है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पारा वाष्प और ऑर्गन गैस का प्रयोग किया जाता है प्रतिदीप्ति नली में। नेक्स्ट है, ट्रांसफार्मर प्रयुक्त होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल करेक्ट है, जो एसी वोल्टेज का अपचयन या उपचयन करने के लिए, यानी कि जो वोल्टेज का मान है उसे कम ज़्यादा करने के लिए ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, एकीकृत परिपथ में प्रयुक्त अर्धचालक चिप निम्न की बनी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, सिलिकॉन की बनी होती है एकीकृत परिपथ में अर्धचालक चिप। नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा का यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो विद्युत मोटर होती है वह विद्युत ऊर्जा अगर आप दोगे तो उसे वह यांत्रिक ऊर्जा में बदल देगी। नेक्स्ट है, एक कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सौर सेल होता है कृत्रिम उपग्रह में विद्युत ऊर्जा का स्रोत। नेक्स्ट है, एम्पियर क्या मापने की इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, विद्युत धारा को मापने की इकाई है एम्पियर। नेक्स्ट है, जलते हुए बल्ब विद्युत के तंतु का ताप सामान्यतः होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, तीन हजार से साढ़े तीन हजार डिग्री सेंटीग्रेड होता है जब एक जलता हुआ बल्ब होता है उसका सामान्य तापमान। नेक्स्ट है, माइका है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ऊष्मा तथा विद्युत दोनों का कुचालक होता है माइका। नेक्स्ट है, विद्युत उत्पन्न करने के लिए कौन सी धातु का उपयोग किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, यूरेनियम धातु, जो कि एक रेडियो सक्रिय तत्व है, उसका प्रयोग किया जाता है विद्युत उत्पन्न करने के लिए। नेक्स्ट है, सामान्य प्रयोग में लाई जाने वाली प्रतिदीप्त ट्यूबलाइट पर निम्नलिखित में से कौन सा अंकित होगा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, इसमें 6500 केल्विन अंकित होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित अधातुओं में से कौन सा एक विद्युत अपघट्यों के रूप में प्रयोग होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सिलीनियम का प्रयोग किया जाता है विद्युत अपघट्यों के रूप में। नेक्स्ट है, तड़ित चालक बनाए जाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, तांबा धातु से बनाए जाते हैं तड़ित चालक। नेक्स्ट है, तड़ित चालक का आविष्कार किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, Benjamin Franklin वैज्ञानिक ने किया था तड़ित चालक का आविष्कार। नेक्स्ट है, 100 वाट का बिजली का बल्ब यदि 10 घंटे जलता है तो बिजली का खर्च होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, एक इकाई होगा, मतलब एक इकाई में बराबर होते हैं 1000 वाट। कितना वाट होता है? 1000 वाट होता है एक इकाई में। तो अपन 100 वाट का जो बल्ब है वह 10 घंटे चला रहे हैं तो कितना हो जाएगा? 100 गुना 10, तो बराबर कितना हो गया? 1000 वाट। तो 1000 वाट किसके बराबर होता है? एक इकाई के बराबर, मतलब एक यूनिट के बराबर। नेक्स्ट है, किलोवाट घंटा किसकी इकाई है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, यह विद्युत ऊर्जा की इकाई है किलोवाट घंटा। नेक्स्ट है, एक 100 वाट का बल्ब 10 घंटे जलता है तो पाँच रुपये प्रति यूनिट की दर से विद्युत खर्च होगा। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, पाँच रुपये खर्च होगा, क्योंकि 100 वाट का हम बल्ब जला रहे हैं 10 घंटे, तो 100 गुना 10 बराबर कितना हो गया? 1000 वाट। तो 1000 वाट में कितना होता है? एक यूनिट होता है। तो हमने एक यूनिट बल्ब को जलाया है तो हमारा खर्चा कितना हो जाएगा? पाँच रुपये प्रति यूनिट है, तो पाँच रुपये हमारा खर्चा हो जाएगा। नेक्स्ट है, एक सौ वाट के विद्युत लैंप को एक दिन में दस घंटे प्रयोग है तो एक दिन में लैंप कितनी ऊर्जा खर्च होती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, एक यूनिट ऊर्जा खर्च होती है। नेक्स्ट है, विद्युत धारा के ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित घरेलू उपकरण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ये सभी, मतलब विद्युत हीटर, विद्युत बल्ब, ट्यूबलाइट, ये तीनों ही ऊष्मीय प्रभाव पर आधारित घरेलू उपकरण है। नेक्स्ट है, ट्यूबलाइट में वह ऊर्जा का लगभग कितना भाग प्रकाश में परिवर्तित होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, जो 60 से 70 परसेंट जो भाग है वह प्रकाश में परिवर्तित होता है वह ऊर्जा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिजली के बल्ब से हवा पूरी तरह क्यों निकाली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, टंगस्टन तंतु के अपचयन को रोकने के लिए निकाली जाती है हवा पूरी तरह से बिजली के बल्ब से। बल्ब को तोड़ने पर तेज आवाज होती है क्योंकि, तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, बल्ब के अंदर निर्वात में वायु का तेज गति से प्रवेश होता है, इस कारण से तेज आवाज होती है। नेक्स्ट है, एक बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस तत्व का बना होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, टंगस्टन का बना होता है बिजली के बल्ब का फिलामेंट। नेक्स्ट है, फ्यूज तार बनाई जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, टिन और लेड के मिश्र धातु से बनाई जाती है फ्यूज तार को। नेक्स्ट है, पॉजिट्रॉन किसका प्रतिकण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इलेक्ट्रॉन का प्रतिकरण है जिसका नाम है पॉजिट्रॉन। नेक्स्ट है, परमाणु भार का अंतर्राष्ट्रीय मानक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, जो कार्बन बारह है वह अंतर्राष्ट्रीय मानक होता है परमाणु भार का। क्वेश्चन है, नाभिक के धनावेशित होने की खोज की थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट है, रदरफोर्ड ने खोज की थी। नेक्स्ट है, किस न्यूक्लियर कण में कोई द्रव्यमान और कोई आवेश नहीं होता किंतु प्रचक्रण होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, न्यूट्रॉनों में ऐसा होता है। नेक्स्ट है, किसी परमाणु के परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर को कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, इसे द्रव्यमान क्षति कहते हैं, परमाणु द्रव्यमान और द्रव्यमान संख्या के अंतर को।
नेक्स्ट है, किसी परमाणु के परिक्रमण कर रहे किसी इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा होती है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, सदा धनात्मक होती है इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा जो कि परिक्रमण कर रहा है। नेक्स्ट है, द्रव्यमान संख्या किसका योग है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, यह प्रोटॉन और न्यूट्रॉन का योग होती है द्रव्यमान संख्या। नेक्स्ट है, डोल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो परमाणु कण है वह स्वतंत्र रूप से रह सकता है डोल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार। नेक्स्ट है, तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, इसे हम परमाणु कहते हैं। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, de Broglie ने की थी तरंग प्रकृति की खोज। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, जो हाइड्रोजन का परमाणु है उसके नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट है, न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले वैज्ञानिक का नाम है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, चेडविक है न्यूट्रॉन का पता लगाने वाले वैज्ञानिक का नाम। नेक्स्ट है, एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बोस वैज्ञानिक है भारतीय, जिनका नाम जुड़ा हुआ है विशिष्ट मूल कण से। नेक्स्ट है, परमाणुवीय नाभिक किसने खोजा था? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, रदरफोर्ड ने खोजा था परमाणुवीय नाभिक को। नेक्स्ट है, पोजिट्रॉन के खोज करता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, एंडरसन है जो कि पोजिट्रॉन के खोज करता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किन कणों के कणीय तरंग की द्विप्रकृति पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल करेक्ट है, जो इलेक्ट्रॉन जो कण है उनकी जो कणीय तरंग की द्विप्रकृति में पाई जाती है। नेक्स्ट है, जेम्स चेडविक ने किसकी खोज की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, न्यूट्रॉन की खोज की थी जेम्स चेडविक ने। नेक्स्ट है, प्रोटॉन की खोज की थी। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, गोल्डस्टीन ने की थी प्रोटॉन की खोज। नेक्स्ट है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, थॉमसन ने की थी इलेक्ट्रॉन की खोज। नेक्स्ट है, परमाणु विद्युत होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, उदासीन होता है, परमाणु विद्युत है। नेक्स्ट है, सब सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण किसने किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, मिलिकन ने किया था सबसे पहले इलेक्ट्रॉन के आवेश का सफलतापूर्वक निर्धारण। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, न्यूट्रॉन है, जो कि एक आवेश रहित कण है। नेक्स्ट है, परमाणु के नाभिक में निम्न कण होते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दो कण पाए जाते हैं परमाणु के नाभिक में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी तत्व के परमाणु क्रमांक को सबसे सही निर्धारित करता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, जो प्रोटॉन की जो संख्या होती है वह परमाणु क्रमांक को सही निर्धारित करती है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक अस्थायी कण है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो न्यूट्रॉन है वह एक अस्थायी कण का उदाहरण है। नेक्स्ट है, पदार्थ का परमाणविक सिद्धांत सर्वप्रथम किसने दिया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सबसे पहले डोल्टन ने दिया था परमाणविक सिद्धांत पदार्थ का। नेक्स्ट है, शुद्ध तत्व कौन सा है? करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, जो सोडियम जो तत्व है वह एक शुद्ध तत्व का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से एक मिश्रण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, इस्पात है, जो कि एक मिश्रण है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, अमोनिया है, जो कि एक रासायनिक यौगिक है। नेक्स्ट है, वायु निम्न में से क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, मिश्रण का उदाहरण है वायु। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा एक तत्व है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, हीरा है, जो कि एक तत्व का उदाहरण है। नेक्स्ट है, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सर्वप्रथम किसने कहा? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, सबसे पहले कणाद ने कहा था कि जो विश्व का जो प्रत्येक पदार्थ है वह अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है। नेक्स्ट है, हीरा है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, एक तत्व का उदाहरण है हीरा। नेक्स्ट है, कोयला है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, ये भी एक तत्व का उदाहरण है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन एक मिश्रण नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए ग्रेफाइट है, जो कि एक मिश्रण का उदाहरण नहीं है। इसके अलावा कांच, पीतल, इस्पात ये तीनों ही मिश्रण के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है बारूद होता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी एक मिश्रण होता है बारूद। नेक्स्ट है विरंजक चूर्ण है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यौगिक होता है विरंजक चूर्ण। नेक्स्ट है निम्न में से कौन एक यौगिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी रेत है, जो कि एक यौगिक का उदाहरण है। नेक्स्ट है पदार्थ की चतुर्थ अवस्था। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी प्लाज्मा है, जो कि पदार्थ की चतुर्थ अवस्था है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन न तो तत्व है न ही यौगिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए वायु है, जो कि ना तो तत्व है और ना ही यौगिक है। नेक्स्ट है स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है जबकि वायु एक है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर ए मिश्रण का उदाहरण है वायु और स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है। नेक्स्ट है निम्न में से किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी जो मिट्टी का तेल है उसमें ऑक्सीजन नहीं है। इसके अलावा सीमेंट, रेत, कांच इन तीनों के अंदर ऑक्सीजन है। नेक्स्ट है निम्न निम्न में से कौन एक यौगिक है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी अमोनिया है, जो कि एक यौगिक का उदाहरण है। नेक्स्ट है निम्न में से कौन उपधातु है? आंसर है ऑप्शन नंबर डी ये सभी, मतलब आर्सेनिक, एंटीमनी, जर्मेनियम ये तीनों ही उपधातु के उदाहरण हैं। नेक्स्ट है निम्न में से किस अधातु में धातुई चमक पाई जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी ए व बी दोनों, मतलब ग्रेफाइट और आयोडीन इन दोनों के अंदर ही धातुई चमक पाई जाती है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन धातु हुए भी विद्युत का कुचालक होता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी लेड है, जो कि धातु होते हुए भी विद्युत की कुचालक होती है। नेक्स्ट है ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं कहलाते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी इन तत्वों को उपधातु कहते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन है दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी अनुपात में मिला देने पर बनता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी मिश्रण बनता है। नेक्स्ट है दो या दो से अधिक तत्वों को मात्रा के विचार में एक निश्चित अनुपात में संयोग करने पर बना पदार्थ कहलाता है। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी यौगिक बनता है। नेक्स्ट है एक ही प्रकार के परमाणु निम्न में से किसमें मिलता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, प्राकृतिक तत्व में मिलता है एक ही प्रकार के परमाणु।